कोनिचिवा मिनासान, ओगेनकी देसु का? सो, आज का जो वीडियो है ये वीडियो मेरे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि ये मेरा पहला हिंदी वीडियो है। सो uh, so आज हम बात करेंगे ओनोमातोपे। <laughs> मैं हमेशा इसको गलत प्रोनाउंस करती हूँ। सो ओनोमातोपे के बारे में, Japanese ओनोमातोपे। Japanese में हजार से भी ज़्यादा ओनोमापोते है। ओनोमापोते, I am so sorry, मैं हमेशा इसको गलत प्रोनाउंस करती हूँ। ओनोमातोपे। <laughs> सो Japanese में हज़ार से भी ज़्यादा ओनोमातोपे है। सो uh, सब एक साथ सीखना मुमकिन नहीं है और प्लस ये बहुत कंफ्यूजिंग भी होता है। uh, ये बहुत इजी है इन अ वे, बहुत अच्छे से आप अपना uh, अपनी बात जो है आप जाहिर कर सकते हैं, पर कभी कभार काफ़ी कंफ्यूजिंग भी हो सकता है। इसीलिए हम आज पांच ओनोमातोपे के बारे में बात करेंगे।
सो uh, सबसे पहला वाला है कीरा कीरा। सो कीरा कीरा का मतलब होता है uh, जैसे twinkle करना या चमकना। तो जैसे uh, तारा चमकता है, जैसे uh, हीरा चमकता है, सो उसको बोलते हैं कीरा कीरा। कीरा कीरा हिकारू ओसोरा नो होशियो। <laughs> पोत्सु पोत्सु। सो पोत्सु पोत्सु का मतलब हिंदी में होता है टिप टिप। जैसे बारिश होती है ना, टिप टिप बारिश होती है, तो उसको कह सकते हैं पोत्सु पोत्सु। सो पोत्सु पोत्सु आमेगा फुत्ते इमास, टिप टिप बारिश हो रही है। वो गाना तो आपको याद ही होगा, टिप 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 बारिश शुरू हो गई।
ज़ाज़ा। सो ज़ाज़ा का मतलब होता है जब बहुत ज़ोरों से बारिश हो रही है, जैसे झमाझम बारिश होना, जब आपको सामने दिखता नहीं है इतना ज़्यादा बारिश हो रही है, उसको कहते हैं ज़ाज़ा बारिश होना। ज़ाज़ा आमेगा फुत्ते इमास। कुता कुता। सो कुता कुता का मतलब होता है बहुत ज़्यादा थक जाना। तो आपने सवेरे से शाम तक अगर बहुत ज़्यादा पढ़ाई की है और बहुत थक गए हैं तो आप बोल सकते हैं मो आसाकारा बान मादे बेनक्यो शीते कुता कुता दायो।
गोचा गोचा, ये मेरा फेवरेट वर्ड है क्योंकि मेरा डेस्क ऐसा ही रहता है ज़्यादातर। पर ये गोचा गोचा आप अपने लाइक मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हूँ या फिर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ बोलने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे आतामा नो नाका गा गोचा गोचा देस, ये भी बोल सकते हैं। वाताशी नो देस्कु नो उए वा गोचा गोचा देस। सो इसका मतलब है कि आपका जो डेस्क है बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, बहुत सामान है, बुक्स हैं, पेन्स है, सब वहीं पड़ा रहता है। सो उसको बोलते हैं गोचा गोचा। आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.